कटिंग्स को ग्रो करने का कौन सा सही तरीका हम अपनाएँ कि हमारी ढेर सारी कटिंग सक्सेसफुली ग्रो हो जाएँ? कैसी मिट्टी लें, कितना बड़ा पॉट लें, आज की वीडियो के थ्रू मैं आपसे शेयर करूँगी कि सितंबर के महीने का भरपूर फ़ायदा उठाओ और ढेर सारी कटिंग्स को पानी में या फिर मिट्टी में बड़ी आसानी से कैसे ग्रो किया जाता है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपसे शेयर करूँगी कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स कि फिर आप नहीं बोलोगे कि आपकी कटिंग लग जाती है लेकिन हमारी तो नहीं लगती है, पता नहीं आपकी कैसे लग जाती है। तो सितंबर का महीना भरपूर फ़ायदा उठाने का है, फिर मत कहना कि आपने हमें बताया नहीं। तो यही वो समय है कि आप ढेर सारी कटिंग्स लगा लें, क्योंकि गर्मियाँ जब आती हैं या फिर बहुत ज़्यादा सर्दियाँ आती हैं तब आपकी जो है प्लांट्स ख़राब होने लगते हैं। तो इतनी सारी कटिंग्स होंगी तो आपके जो है प्लांट्स कोई ना कोई तो बच ही जाएगा। तो जो सबसे पहला पौधा है वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, ये है क्लीरोडेंड्रम। एक फ्लावरिंग प्लांट है और हेज के तौर पर भी इसे पार्कों में यूज़ किया जाता है। तो बस कुछ नहीं करना है, आपने पीछे के पत्ते हटाने हैं, टिप की कटिंग लेनी है, पीछे के पत्ते हटाने हैं और मिट्टी में दो तीन नोड एरिया दबा देने हैं और रिज़ल्ट आपके सामने है। देखिए ये मैंने पंद्रह दिन पहले लगाए थे, रूट्स आपको दिख रही हैं, ये इन जो ये पॉट में होल है वहाँ से भी आपको दिख रही हैं। और इन्हीं इसी तरह से इन कटिंग्स को मैंने पानी में भी लगाया था, तो पीछे के पत्ते हटा दिए और साफ़ पानी लेकर, नल का ही पानी लिया था मैंने, इसमें डाल दिया। तो ये भी 10 दिन के बाद ही इसमें से नई नई ग्रोथ भी आने लग गई और रूट्स आप देख रहे हैं पानी में भी बहुत अच्छी बनी है। और अब हम इनको इस मौसम में मिट्टी में ट्रांसफ़र करेंगे तो बहुत आसानी से लग जाएंगी। सेकंड आप जो प्लांट देख रहे हैं वो है स्वीट पोटैटो वाइन, कोई भी कलर की हो तो इस टाइम इसमें रूट्स इतनी अच्छी ज़बरदस्त बनी होती है ना, जहाँ भी पानी इस पे पड़ता है। और ये देखिए बस एक ब्रांच ऐसे टूटी पड़ी थी तो मैंने यहाँ पर इस पॉट में डाल दी जिसमें कि ये वाटर कैबेज लगी है और रूट्स आप देख सकते हैं पाँच छः दिन में बिल्कुल रूट्स का जाल बन गया है। इसी तरह से मैक्सिकन पिटूनिया भी बहुत ही आसानी से लग जाएगा, तीन चार दिन में इसकी रूट्स बन जाएंगी। पीछे के नोड एरिया जो है आप दो तीन पानी में डाल दें और देखिए रूट्स बहुत ही बढ़िया बन जाती हैं। फिर आप इसको मिट्टी में ट्रांसफ़र कर दें, कोई दिक्कत नहीं होगी, इस मौसम में बहुत आसानी से लग जाएगी। ये है गोल्डन दुरांता, तो आप देख पा रहे हैं ये भी हेज के तौर पे यूज़ किया जाता है। पार्कों में आपकी आपको इसकी कटिंग्स मिल जाएगी। ये दो कटिंग मैंने लगा के देखी थी, बस ऐसे ही लगा दी थी। टिप की कटिंग काटी और यहाँ पर बस ऐसे ही मिट्टी में लगा दी चलते फिरते ही। और अब मैं आपको निकाल के दिखाऊं तो देखिए रूट्स इसकी बन चुकी हैं। इसको लगे करीब दस बारह दिन हो चुके हैं और रूट्स आप देख रहे हैं तो बहुत आसानी से इस मौसम में इसकी कटिंग लग जाएगी। बहुत ही आसान है, कुछ नहीं करना है, टिप की कटिंग काटनी है और मिट्टी में लगानी है। इस मौसम में टेंगल हार्ट का भी प्लांट आप बहुत आसानी से लगा सकते हैं। टिप की कटिंग काटो, सिर्फ दो इंच की काफ़ी है और बड़ी आसानी से लग जाएगा। ये देखिए ये है टर्टल वाइन, बहुत खूबसूरत पौधा, छोटी सी एक इंच की ब्रांच इसमें गिर गई और रूट्स आप देख सकते हैं। तो इसी तरह से फिर ये लंबी लंबी इसकी ब्रांचेस होने लग जाती हैं। जैसे कि साथ में ये पॉट रखा है, यहाँ पर भी इसी तरह से छोटी सी कोई ब्रांच गिर गई होगी, तो ये ग्रोथ करने लग गई है। और पर्पल हार्ट की एक बहुत ही खूबसूरत बात ये है कि आप देख पा रहे हैं इस टाइम पर इसके हर नोड एरिया से इस तरह रूट्स निकली हैं। बहुत आसानी से आप इसको लगा सकते हैं, बस मिट्टी में दबाना है आपने। और इस टाइम पर जो है देखिए इस तरह से जो सेकुलेंट होते हैं, पत्थर चट्टा हो गया या फिर मदर ऑफ मिलियंस थाउजेंड्स, उसके इस तरह से बेबीज़ नीचे गिर जाते हैं। और ये देखिए ये प्लांट है ऑल्टरनेंथ्रा का। तो देखिए सिर्फ टिप की कटिंग काटनी है और नोड एरिया को मिट्टी में दबाना है। ये मैंने अभी तीन चार दिन पहले ही लगाई हैं और आप देख पा रहे हैं ग्रोथ बहुत बढ़िया से इसकी बन गई है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ढेर सारी कटिंग मैंने लगा कर रखी हुई है। तो बस इस मौसम का आपने भरपूर फ़ायदा उठाना है। तो देखिए कुछ टाइम पहले मैंने ये एक ड्रेसिना की वैरायटी है, इसके टिप की कटिंग काट कर मैंने छोटे से पॉट में लगा दी थी। और देखिए बारिशों का पानी गिर गिर के मिट्टी बिल्कुल खाली हो गई है, लेकिन इसकी देखिए रूट्स इसकी बन गई हैं। आप देख पा रहे हैं रूट्स बनना स्टार्ट हो गई हैं, ज़्यादा बड़ी नहीं बनी है लेकिन रूट्स बनना स्टार्ट हो गई हैं। ये खूबसूरत फूलों वाला और खूबसूरत पत्ते भी हैं इसके। ये चाइनीज़ वॉयलेट, इसकी कटिंग पाँच छः कटिंग मैंने लगाई थी इस पॉट में, ये भी बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है। तो इसके अलावा वॉन्डरिंग जो गर्मियों में बहुत ख़राब हो गया था और रूट्स आप देख रहे हैं अपने आप ही निकल रही हैं, तो ये तो बहुत आसानी से लग जाएगा। तो बहुत सारे आप वॉन्डरिंग जू लगा लें। और ये मैंने कुछ टाइम पहले ही कटिंग लगाई थी, देखिए टिप की कटिंग काटी और इस पॉट में लगा दी। ये प्लांट है छोटी ब्रह्मी का और अब आपको मैं रिज़ल्ट दिखाती हूँ। ये बहुत जल्दी बहुत आसानी से ये लग जाता है, सिर्फ पाँच छः दिन में ही इसकी कटिंग ग्रो हो जाती है। तो देखिए रूट्स इसकी बहुत अच्छी बनी है, आप देख पा रहे हैं खूबसूरती से इसकी रूट्स बन गई हैं। हैंगिंग बास्केट में भी बहुत अच्छा लगता है और पानी इसे भरपूर चाहिए। एग्लोनिमा की कटिंग भी आप इस मौसम में लगा सकते हैं क्योंकि ये एक ह्यूमिडिटी लविंग प्लांट है और रूट्स आप पॉट के ऊपर ही देख सकते हैं, मिट्टी से भी बाहर निकल गई हैं क्योंकि बारिशें पड़ती रहती हैं। सॉन्ग ऑफ इंडिया की ये कटिंग बिल्कुल एक दो इंच की थी जो कि मुझे गिफ्ट में मिली थी और ये भी ग्रो कर गई है। इसमें नीचे कोई रूट्स नहीं थी। ये है एक फिलोडेंड्रॉन और आप इसकी रूट्स देख सकते हैं। तो फिलोडेंड्रॉन की कोई भी वैरायटी आप इस मौसम में लगा सकते हैं। देखिए बारिशों का पानी इसमें गिरता रहता है और मैं बदल नहीं पाती हूँ। और ये है एक सेक्यूलेंट डंकीज ईयर, तो इसके भी बेबी इस तरह से निकलते हैं और आप ज़रूर इसको लगा लें, इस मौसम में बहुत आसानी से लग जाएगा। ऑल्टरनेंथ्रा की ये एक वैरायटी की कटिंग मैंने इसी पॉट में लगा दी थी, तो इसको मैं निकाल कर दिखाती हूँ। बहुत आसानी से ये लग जाएगी और थोड़ा खींचने पर इसकी रूट्स कुछ टूट भी गई हैं, इस पॉट में ही रह गई हैं, लेकिन फिर भी कुछ रूट्स आपको नज़र आ रही हैं। तो बहुत आसानी से लगने वाला ये प्लांट है, इरेंथमम का प्लांट है ये और बहुत आसानी से ये लग जाता है। इसके अलावा डेफेनबेकिया की कटिंग भी आप लगा सकते हैं। थोड़ा सैंडी सॉइल ले इसके लिए क्योंकि ये गल सकता है और बरसात के दिनों में क्योंकि इसे ज़्यादा पानी पसंद नहीं है। ये है गोल्डन रियो, ये भी मुझे किसी फ्रेंड ने मुझे कटिंग दी थी और बहुत आसानी से ये लग गई हैं। तो ये मैंने कोई हफ़्ता दस दिन हो गए हैं इसको और रूट्स इसकी बहुत अच्छे से बन गई हैं। तो ये भी आप लगा सकते हैं, नॉर्मल रियो भी लगा सकते हैं, कोई भी वैरायटी का आप ये रियो प्लांट लगा सकते हैं। ये है गोल्डन फिलोडेंड्रॉन, बहुत ही खूबसूरत पौधा है। इस तरह रूट्स निकली होती हैं, बस काटो और लगाओ और नए पौधे बनाओ और खूबसूरती बहुत ही बिखेरता है। ये सिंगोनियम की आप कोई भी वैरायटी लगा सकते हैं। तो ये मुझे कुछ कटिंग्स मेरी उड़ीसा की एक फ्रेंड है, उन्होंने दी थी, तब इनमें कोई रूट्स नहीं थी और अब आप देख पा रहे हैं रूट्स बहुत ज़बरदस्त इनमें बन गई हैं। तो सिंगोनियम सबसे फास्ट ग्रोइंग प्लांट है और इस मौसम में आप उसके ढेरों पॉट रेडी कर लें, बहुत खूबसूरत लगता है। ये स्पाइडर प्लांट मेरे बिल्कुल गर्मियों में ख़राब हो गए थे, ये भी कुछ बेबीज़ बचे थे तो अब ये बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं और ये मैंने कटिंग लगा दी थी। चलते फिरते मैं कटिंग लगाती रहती हूँ और जहाँ भी जगह मुझे मिलती है। ये अम्ब्रेला प्लांट है, तो इसको जो है एक ट्रिक होती है, वो मैं आपसे वीडियो शेयर करूँगी। तो ये भी उग गया है और ये एक वाटर प्लांट है। देखिए रूट्स इसमें इस तरह से बनी हो बन जाती हैं इस मौसम में। ये वाटर हाइसिंथ है, बहुत खूबसूरत इसमें फूल खिलते हैं, तो इसको भी आप काटें और लगाएं। और ये है सॉन्ग ऑफ इंडिया, तो देखिए ऊपर टिप की कटिंग मैंने काट के इसी पॉट में लगा दी, बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा है। ये टिकोमा की कटिंग मैंने कुछ टाइम पहले लगाई थी और अब आप देख पा रहे हैं बहुत ही बढ़िया, ये देखिए एक कटिंग लगाई थी, बहुत बढ़िया इसमें पत्ते आ गए हैं, बहुत अच्छे से लग गई हैं। ये भी ऑल्टरनेंथ्रा की एक वैरायटी है। तो साइड साइड में आप ये छोटी छोटी कटिंग्स देख रहे हैं। ये पत्ते सारे चट कर गई थी, कोई मक्खी होती है तो फिर भी मैंने कटिंग्स इसकी साइड साइड में लगा दी, जो कि बहुत अच्छे से ग्रो कर गई है। मिट्टी थोड़ी सूखी है तो मैं आपको निकाल कर नहीं दिखा पाऊँगी, बाकी ये बहुत अच्छे से ग्रो कर रही है और बहुत खूबसूरत पौधा है ये। इसके अलावा इस टाइम पर आप लगा सकते हैं ढेर सारे फूल देने वाले ये कुछ, ये समर वर्बिना है और पोर्चुलाका पर्सलेन भी लगा सकते हैं। तो ये समर वर्बिना पूरा साल इसी तरह से खूबसूरत फूल खिलाता है। बस पाँच छः इंच की कटिंग लें और पीछे के पत्ते हटाकर मिट्टी में दबा दें। कोलियस आप इस मौसम में ज़रूर लगाएं, वरना ये ख़राब हो जाता है और फिर आपके पास कोई प्लांट बचता नहीं है। तो कोलियस की कटिंग बहुत आसानी से लग जाएगी। इसके अलावा ये प्लांट मेरा गर्मियों में पूरा ख़राब हो गया था, ये है मंजुला पोथोस, सिर्फ एक दो इंच की कटिंग बची थी, वो मैंने इस छोटे से पॉट में लगा दी और बड़ी खूबसूरती से अब ये चल रहा है। यहाँ पर आप देख रहे हैं पांडा फाइकस, इसकी मैंने कटिंग लगाई थी जो कि बहुत अच्छे से ग्रो कर गई है। तो इस मौसम में आप ये भी लगा सकते हैं। ये है ब्रोकन हार्ट, इसकी कटिंग मैंने लगाई थी, बहुत अच्छे से लग गई है। ये प्लांट मुझे गिफ्ट में मिला था और ये सिंडेप्सिस है और देखिए नया पत्ता जो है कितना बड़ा आया है। दो पत्ते ही थे इसमें और कोई रूट नहीं थी और इस पॉट में मैंने लगा दिया था। तो ये मौसम बहुत बढ़िया है, इनकी एरियल रूट्स होती हैं। और ये प्लांट जो है मैं चोरी करके लाई थी। तो देखिए आप नीचे से ये बिल्कुल एक इंच की कटिंग मेरे हाथ लग गई थी और अब ये कितना बड़ा हो गया, बहुत अच्छे से ग्रो भी कर रहा है। मुझे नहीं पता ये कौन सा प्लांट है, लेकिन इसमें पर्पल कलर के छोटे छोटे फूल आते हैं। एग्लोनिमा की एक ये वैरायटी भी है, तो ये भी आप देख सकते हैं, बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रही है। एक्लीफा का पौधा आप लगा सकते हैं, इसकी कटिंग बहुत आसानी से लग जाएगी। ये तीन चार कटिंग मैंने लगाई थी इस पॉट में और रूट्स जो है मिट्टी से ऊपर आप देख पा रहे हैं, तो बहुत आसानी से इस मौसम में एक्लीफा के प्लांट की आप कटिंग लगाएं अगर आपको कहीं से मिलती हैं तो। रूट्स देखें आप। और ये है स्वीट पोटैटो वाइन की एक और वैरायटी जो कि वेरीगेटेड सी है और बहुत खूबसूरत ये लगती है। तो इसके भी मैंने कई पॉट रेडी कर लिए हैं। और सिंगोनियम की ये एक वैरायटी है, बहुत खूबसूरत लगती है। तो इस टाइम पे देखिए इस तरह इसकी रूट्स हर नोड एरिया से निकलती हैं, तो बहुत सारे आप प्लांट बना सकते हैं। गर्मियों में ये बहुत इसकी हालत ख़राब हो गई थी, लेकिन इस टाइम में अगर आपके पास है सिंगोनियम तो आप ज़रूर लगाएं, बहुत सारे पौधे बनाएं। ये है मनी प्लांट की नियॉन वैरायटी और रूट्स आप देख सकते हैं नीचे से निकल रही हैं और बहुत खूबसूरत ये लगता है, तो ये भी आप ज़रूर लगाएं मनी प्लांट। और इस मौसम में आप कलेडियम ज़रूर लगाएं। अगर आप बल्ब्स ख़रीद कर लाते हैं या आपको कहीं से मिलते हैं तो कलेडियम बहुत आसानी से ग्रो हो जाएगा और बहुत खूबसूरत ये लगता है, रंग बिरंगा आपके गार्डन को बना देता है। देखिए कुछ टाइम पहले मैंने ये लालसा प्लांट की कटिंग भी लगाई थी, दो पॉट में लगाई थी, तो एक पॉट मैं आपको अभी निकाल कर दिखा देती हूँ। तो ये देखें बहुत आसानी से लगने वाला प्लांट है। ये थोड़ा छाया में रखा था तो पत्ते थोड़े से ग्रीन शेड में हो गए हैं। रूट्स आप देख सकते हैं, बहुत बढ़िया रूट्स का जाल बन गया है। कनेर की कटिंग भी आप लगा सकते हैं, कोई भी वैरायटी लगा सकते हैं। तो पेंसिल के साइज़ की इसकी आपने कटिंग लेना लेनी है। और देखिए मैंने पानी में भी लगाई, पानी में भी इसकी रूटिंग स्टार्ट हो गई, तो आप पानी में लगा के फिर मिट्टी में ट्रांसफ़र कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट मिट्टी में भी लगा सकते हैं। तो मैंने मिट्टी में भी लगाई और मिट्टी में भी मुझे बहुत बढ़िया रिज़ल्ट मिला। थोड़ा सा सैंडी सॉइल लें क्योंकि ये गर्मियों के प्लांट हैं और फुल धूप में रखे हैं। दो तीन दिन शेड में रखें, फिर आप इसे धूप में ट्रांसफ़र कर दें। देखिए रूट्स कितनी बढ़िया बनी हैं। इस टाइम पर आप जीजी प्लांट के भी ढेरों प्लांट बना सकते हैं। तो ये मेरे पास एक पॉट था, इसको मैंने डिवाइड किया, तो आप प्लांट्स को डिवाइड भी कर सकते हैं और डिवाइड करके मैंने ढेरों प्लांट बना लिए। धीरे धीरे ये और ग्रो करेंगे और इसी तरह से ये महंगा वाला पौधा मेरे गार्डन में काफ़ी सारे हो जाएंगे। तो इस मौसम का आप भरपूर फ़ायदा उठाएं और बहुत सारे प्लांट्स आप अभी जो है अपने गार्डन को भर दे प्लांट से, ताकि जब ज़्यादा सर्दियां आएँ और ज़्यादा गर्मियां आएँ तो आपके पास प्लांट्स की कमी ना होने पाए। तो देखिए एक ही प्लांट से कितने सारे जो है मैंने प्लांट्स बना लिए हैं, आप देख पा रहे हैं बहुत सारे ये इसके ये बल्ब्स हैं, राइजोम्स हैं। तो इनको मैं अलग अलग पॉट में मैंने इनको लगा दिया था और बड़ी खूबसूरती से चल रहे हैं। और पानी इनको पूरे ही मानसून देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। देखिए कितने सारे मैंने इस तरह से बना लिए हैं और इसी तरह से आप भी बनाएं। तो आज की वीडियो, ये कटिंग वाली वीडियो कितनी बढ़िया इसमें रूट्स निकली हैं सब पौधों में, ये आपको कैसी लगी, कुछ मोटिवेशन मिला आपको? तो इसीलिए मैं ये वीडियो बनाती हूँ ताकि आपको मोटिवेशन मिले, आप भी इस तरह से कटिंग लगाएं। और वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी इसे प्लीज़ ज़रूर करें। मिलती हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, happy gardening and keep gardening.